नमस्कार, समाचार एकांश के खास कार्यक्रम चर्चा में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ हिमांशु सोनकर। देश में चुनाव चल रहे हैं। लोकतंत्र में सभी को चुनाव में हिस्सा लेने का अधिकार है और इसके लिए तमाम प्रक्रियाएँ भी उम्मीदवार को नामांकन के समय करनी होती है। इन सबके बीच एक बड़ा सवाल यह है कि क्या उम्मीदवारों के पास राजनीतिक अनुभव के साथ एक निश्चित शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए? कुछ समय पहले सुप्रीम कोर्ट ने हरियाणा के पंचायत चुनाव में सरकार के फैसले को बरकरार रखते हुए कहा था कि चुनाव लड़ने के लिए कम से कम दसवीं पास होना चाहिए। महिला उम्मीदवार के लिए आठवीं पास और दलित उम्मीदवार के लिए पांचवीं पास होना अनिवार्य है। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि इस तरह के मापदंड क्या हर चुनाव के लिए नहीं होने चाहिए, फिर चाहे वो लोकल बॉडी के चुनाव हो या फिर एमपी एमएलए के। आपको बता दें कि संविधान सभा में भी सांसदों विधायकों की शिक्षा पर सवाल उठा था, लेकिन शिक्षा पर अनुभव को तरजीह दी गई, जिसकी वजह से सांसदों विधायकों के चुनाव लड़ने के लिए शिक्षित होना जरूरी नहीं है। उन्नीस में संविधान सभा में उठाए गए सवाल के बाद अब तक यानी 2019 में मानव संसाधन में अंतर आया है। उस समय साक्षरता दर 12 प्रतिशत थी, लेकिन आज देश की साक्षरता चौहत्तर प्रतिशत के आसपास है। ऐसे में क्यों नहीं उम्मीदवारों की न्यूनतम शैक्षिक योग्यता निर्धारित की जा सकती है। आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे अपने मेहमानों के साथ। इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कुछ खास मेहमान। सबसे पहले मैं उनका परिचय आपसे कराना चाहूंगा। हमारे बीच में रहेंगे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता समीर सिंह और साथ में रहेंगे कांग्रेस प्रवक्ता उमाशंकर पांडे और अपनी निष्पक्ष टिप्पणी के लिए हमारे बीच में रहेंगे वरिष्ठ पत्रकार प्रेम शंकर मिश्र। सर, कार्यक्रम में आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से ही ये जानना चाहूंगा कि क्या कितना जरूरी है वर्तमान परिवेश में उम्मीदवारों की शैक्षिक योग्यता। समीर भाई आपसे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का मत है कि निश्चित रूप से उम्मीदवारों की शैक्षिक अर्हता होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
आज जिस प्रकार की परिस्थिति है उसमें जो भी सांसद विधायक बने कम से कम कुछ ना कुछ तो मिनिमम क्वालिफिकेशन तय होना चाहिए और मिनिमम क्वालिफिकेशन उसे पास होना।
हम्म।
पिछले दिनों कई सरकारों ने इसका प्रयोग भी किया है और धीरे धीरे इस तरह की जिस समय लोकतंत्र में हम संविधान लागू हुआ, देश आजाद हुआ, उसके बाद की परिस्थिति में और आज की परिस्थिति में जमीन आसमान का अंतर है शैक्षिक स्थिति में।
हम्म। ठीक है।
तो निश्चित रूप से हम इस मत के हैं कि शैक्षिक योग्यता होनी ही चाहिए और किसी भी व्यक्ति को जो लोकसभा और विधानसभा के अंदर जाके कानून बनाने वाला है देश को चलाने के लिए, देश के विकास के लिए, तो उसे साक्षर होना ही चाहिए और निश्चित रूप से कोई ना कोई साक्षरता का मापदंड लोकतंत्र में तय होना चाहिए।
हम्म। हम्म। ठीक है। उमाशंकर पांडे
जी।
देखिए, निश्चित रूप से इस बात से आज कौन इनकार कर सकता है कि आ, हमारा कैंडिडेट या हमारा सांसद, विधायक या कोई भी जनप्रतिनिधि वो पढ़ा होना चाहिए, योग्य होना चाहिए, इस बात से कौन डिनाई कर सकता है।
हम्म हम्म।
लेकिन प्रश्न तब उठ जाते हैं कि जब कुछ लोगों की डिग्री ही संदेहास्पद हो जाती है।
ठीक है।
कोई एक बार के चुनाव के नॉमिनेशन में खुद को इंटर पास दिखाता है, फिर बीए पास दिखाता है और फिर अगले ही चुनाव में जब वो अपने आप को बीए पास दिखाने लगता है और फिर इंटर हो जाता है, तो ये जो संदेहास्पद डिग्री का मामला उच्च पदों पर बैठे हुए लोग जिन पर जनता भरोसा करती है, ऐसी स्थितियाँ जब उत्पन्न होती हैं तो निश्चित रूप से वो लोकतंत्र के लिए खतरनाक होता है। हरियाणा की मैं बात अगर करूँ, आपने हरियाणा की बात की, जो हरियाणा में पंचायत के चुनाव में हाई स्कूल पास की बात तत्कालीन सरकार ने लागू किया था, असल में मैं उससे बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ।
हम्म
क्यों? क्योंकि एक निश्चित रूप से आप इस बात को समझिए कि वो भारतीय जनता पार्टी की साजिश थी। जो वयोवृद्ध लोग थे, पंचायत चुनाव छोटा चुनाव होता है, एक गाँव का चुनाव होता है, जो वयोवृद्ध लोग थे उनको चुनाव ना लड़ने देने की वो साजिश थी।
हम्म हम्म। ठीक है।
मुझे लगता था कि उसमें एक निश्चित रूप से अगर आपको ये रखना था तो एक एज का क्राइटेरिया भी रखना चाहिए था कि इस उम्र के बाद के जो लोग हैं उनका क्वालिफिकेशन हाई स्कूल से नीचे का मान्य नहीं होगा और जो इस उम्र से ज्यादा हैं उनको निश्चित रूप से एजुकेशन में छूट दी जाएगी।
ठीक है।
ये जो एजुकेशन को लेके साजिश की जाती है वो साजिश बंद होना चाहिए और जो हमारा जनप्रतिनिधि हो वो पढ़ा लिखा और योग्य होना चाहिए।
ठीक है ठीक है। सो मैं समीर के पास ही आऊँगा। समीर जो उमा शंकर बात कर रहे हैं, एक एक साफ तरह का एलिगेशन आपके ऊपर है कि जाहिर सी बात है कि आप नहीं चाहते या आपकी पार्टी नहीं चाहती इस तरह का हो।
नहीं देखिए, राजनीति करना एक विषय है और देश को आगे बढ़ाना दूसरी विषय, किसी मुद्दे को आगे बढ़ाना दूसरी विषय, व्यवस्थाएँ ठीक करना दूसरी विषय।
हाँ। ठीक।
उमा शंकर जी ये भूल गए कि जिस हरियाणा के अंदर एजुकेशन को उन्होंने खारिज किया, सत्तर सालों के आज़ादी के बाद मैंने पहले भी कहा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, हमारा संविधान लागू हुआ।
हम्म। हम्म हम्म।
आज हम 2019 में खड़े हैं, लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है।
हम्म हम्म।
इस देश के अंदर सर्वाधिक समय तक कांग्रेस ने राज किया।
ठीक।
अगर किसी बूढ़े उम्र की, बूढ़े व्यक्ति की उम्र आज पैंसठ साल हो सकती है, सत्तर साल हो सकती है, तो कांग्रेस आज़ादी के बाद सरकार में आई, लंबे समय तक सरकार में रही, उनको साक्षर क्यों नहीं किया, उनको शिक्षा क्यों नहीं दिया?
हम्म हम्म।
और रही बात नेताओं की डिग्रियों पर, तो पॉलिटिकल भाषण देना अलग विषय है, लेकिन राहुल गांधी जी की नागरिकता, राहुल गांधी जी की डिग्री कहाँ है? प्रियंका वाड्रा किस स्कूल में पढ़ी, उनकी डिग्री कहाँ है? सोनिया जी किस स्कूल में पढ़ी, उनकी डिग्री फर्जी है कि ओरिजिनल है, इस पर बहस होगा तो बहुत दूर तक जाएगा।
समीर भाई, ये विषयांतर से हो रहा है।
मेरा इतना जरूर नहीं, मेरा इतना जरूर कहना है कि लोकतंत्र में जभी जगिए तभी सवेरा एक ऐसा विषय है जो किसी राजनीतिक दल की सीमा में नहीं है।
हाँ। हाँ।
भाजपा का कौन है, सपा का कौन है, बसपा का कौन है, कांग्रेस का कौन है, कौन पढ़ा है कौन नहीं पढ़ा है, ये देश के लिए एक ऐसा निर्णय है कि जिस निर्णय से आने वाले दिनों में देश के अंदर लोकतंत्र में जो मैंने पहले भी कहा कि लोकतंत्र में जो संस्थाएँ कानून बनाती हैं, जो योजनाएँ बनाती हैं लोगों के विकास के लिए, उसका जनप्रतिनिधि अपनी बातों को अच्छे प्रकार से रख सके, अच्छे प्रकार से समझ सके, चीजों को प्रस्तुत कर सके और उसको उसकी पूरी जानकारी हो सके, इसके लिए निश्चित रूप से आवश्यक है कि हर जनप्रतिनिधि कम से कम पढ़ा लिखा तो जरूर होना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ज़रूर होना चाहिए। ठीक है।
लोकतंत्र में यद्यपि सबको अधिकार है चुनाव लड़ने का और
उमाशंकर मैं आऊँगा आपके पास।
छोटा सा जवाब मैं यही देना चाह रहा था।
चुनाव लड़ के आगे जाने का और देश चलाने का, अनुभवों को भी महत्व दिया जाता है, लेकिन शैक्षिक डिग्री का भी महत्व होना चाहिए।
हाँ।
और जब सब जगह मिनिमम, मिनिमम एलिजिबिलिटी है तो मुझे लगता है कि शैक्षिक एलिजिबिलिटी भी होना चाहिए।
ठीक है। राजनीति में भी ये तय होनी चाहिए। ठीक है, प्रेम से हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार हैं प्रेम शंकर मिश्र जी। प्रेम भाई, एक चीज़ ये देखना हूँ, जिस तरह के दोनों दलों ने कहा कि हाँ राजनीति में उम्मीदवारों की एक शैक्षिक योग्यता निर्धारित होनी चाहिए कम से कम वर्तमान परिवेश में। लेकिन हम बात करें दो हज़ार उन्नीस सौ सैंतालीस में जब संविधान सभा में ये निर्धारित हुआ कि नहीं भाई सभी को हमें एक संवैधानिक चीज़ें देनी, सभी को लोकतंत्र में अधिकार है और उसको समाहित करके उनको उनका अधिकार देना है, तो ऐसे में ये नहीं लगता है कि हाँ अगर हम शैक्षिक योग्यता कर देते हैं तो ये एक संविधान की मूल भावना जो है उसके खिलाफ होगा?
नहीं, देखिए, जब भारत का संविधान बना था तो भारत के संविधान निर्माताओं के समक्ष सबसे बड़ा सवाल यह था कि ये लोकतंत्र सर्वसमावेशी होगा या कुलीन तंत्र होगा।
हम्म। हाँ ठीक है।
इसीलिए जब शिक्षा की योग्यता निर्धारित करने की बात आई तो ये विचार किया गया कि उस समय जैसा आपने खुद बताया कि बारह फ़ीसदी हमारी साक्षरता थी, तो ऐसे में और जो लोकसभा है जहाँ पे वो देश के हर हिस्से का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो ऐसे में सबकी बात आए, सबका प्रतिनिधित्व हो सके, हर स्तर के जो स्थानीय स्तर की समस्याएँ हैं या जो मूल भावना है अलग अलग प्रदेशों के क्षेत्रों की वो आ सके, इसलिए कोई एक शैक्षिक योग्यता नहीं तय की गई।
हम्म। जी। हाँ। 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 हम्म हम्म। ठीक है।
लेकिन उसी संविधान सभा की बहस में एक बड़ा प्रश्न यह भी उठा था कि क्या हम लोकतंत्र लागू करने के लिए तैयार हैं, क्या हम संसदीय प्रणाली के लिए तैयार हैं, क्यों ना हम किसी अन्य प्रणाली को, राष्ट्रपति शासन की प्रणाली को अपनाएँ।
हम्म हम्म। ठीक है। ठीक है। हम्म हम्म।
तो उसमें एक विषय ये उठा कि ये सवाल इसलिए उठा क्योंकि अगर बारह फ़ीसदी साक्षरता है तो जो संसदीय लोकतंत्र की मूल भावनाएँ हैं, जो तकनीकियाँ हैं, क्या हमारा मतदाता इतना मेच्योर है, इसको समझ पाएगा?
हाँ। हम्म हम्म।
तो इसका जवाब खुद डॉक्टर अंबेडकर ने दिया। उन्होंने ये कहा कि जो राजनीतिक दल हैं वो उनका ये कार्य होगा, वो प्रशिक्षक की भूमिका में होंगे, वो देश के मतदाताओं को लोकतंत्र की संसदीय भावना के लिए शिक्षित और प्रशिक्षित करेंगे।
हम्म। हम्म, ठीक है।
अब उस बहस से बहस कहाँ तक आ चुकी है, हम बहसों के स्तर से देख सकते हैं, समझ सकते हैं।
ठीक है।
बात मैं जो महत्वपूर्ण बात है शैक्षिक योग्यता की, बहत्तर फ़ीसदी साक्षरता आ चुकी है।
हाँ।
दो विषय हैं इसमें। एक तो यह है कि जो व्यक्ति साक्षर है या शैक्षिक है वो विषय को लेकर कितना जागरूक है।
ठीक है।
दूसरा, जो साक्षर नहीं है, शैक्षिक नहीं है, हो सकता है उसकी सामाजिक समझ ज़्यादा बेहतर हो, अपने क्षेत्र, अपनी समस्याओं और अपने बिंदुओं को के बारे में ज़्यादा बेहतर ढंग से होता हो। और हम देखते हैं कि संसद की बहसों से लेकर सामाजिक मुद्दों के उठा, उठाने में भी बहुत बार डिग्रियाँ बहुत प्रभावी नहीं होती हैं।
नहीं है।
लेकिन अब हम जिस दौर में हैं, अब हम तकनीक के दौर में हैं, अब जटिलताओं का दौर बढ़ रहा है, अब हम किसी दौर में हम रोज रोटी का कानून बनाते थे, आज हम पेटेंट के कानून बना रहे हैं। तो जहाँ से आपका बदलाव हुआ है, जो विकास की नई गति हुई है, या जो सैंतालीस से लेकर 2019 तक आपने जो नए सफ़र तय किए हैं, तो उसके हिसाब से आपको नए मानक निश्चित तौर पर तय करने चाहिए। और न्यूनतम साक्षरता तय करना कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है।
तय करनी चाहिए।
आज आप प्रौढ़ शिक्षा की ओर बढ़ रहे हैं, आप सबको साक्षर कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में अगर आप आप क्या दस्तखत कर रहे हैं, जिस तरह से फ्रॉड बढ़ रहा है, सारी चीजें बढ़ रही हैं, नए नए कानून आ रहे हैं, नई नई जटिलताएँ आ रही हैं, तो एक न्यूनतम शैक्षिक योग्यता होने में कोई बहुत बुराई नहीं है।
बुराई नहीं।
लेकिन यह है कि सबका प्रतिनिधित्व हो सके, सबका समावेशन हो सके, उसके बीच में एक संतुलन का क्या रास्ता हो, इसको भी तलाशना होगा।
ठीक है। बस हमारे साथ उमाशंकर पांडे हैं। उमाशंकर जी, एक चीज़ समझना चाहूँगा कि लंबे समय तक सत्ता में ज़ाहिर सी बात है आपकी पार्टी रही है, तो ज़िम्मेदारी, जैसे कि प्रेम भाई ने कहा कि एक जो अंतराल रहा सरकारों का ये काम था कि आप लोगों को शिक्षित करें और उनको उस संविधान में जो प्रदत्त अधिकार है उन तक वो पहुँच सके, तो क्या वो उतनी ज़िम्मेदारी, उतने ईमानदारी से ये काम हो पाया है?
देखिए, निश्चित रूप से एजुकेशन के क्षेत्र में हम्म। कांग्रेस पार्टी ने लगातार प्रयास किए और को चाहे वो गार्जियंस रहे हों, चाहे वो स्टूडेंट्स रहे, सबको प्रमोट किया। सर्व शिक्षा अभियान से लेके शिक्षा का बजट सर्वाधिक हमने दिया। हालाँकि इस बार का जो शिक्षा बजट था वो अब तक आज़ादी के बाद का सबसे न्यूनतम है। आपने आंकड़े खुद रखे हैं कि 12 परसेंट उन्नीस सौ सैंतालीस और आज 74 परसेंट जो साक्षरता का प्रतिशत है वो ऐसे ही नहीं हुआ है। निश्चित रूप से सरकारों ने, मैं कांग्रेस को इसलिए ज्यादा श्रेय देना चाहूँगा क्योंकि भाजपा भी कहती है और देश भी जानता है कि सबसे ज्यादा हम सत्ता में रहे, तो जाहिर सी बात है हमने सबसे ज्यादा काम किए हैं।
ठीक है।
हमने स्कॉलरशिप से लेके तमाम सारे यूनिवर्सिटीज हर लेवल पर, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, चाहे वो मेडिकल हो, चाहे वो मैनेजमेंट का, जितने भी सारे इंस्टीट्यूट्स हैं वो हमने इसीलिए बनाया क्योंकि हम चाहते हैं कि देश बगैर साक्षरता के और बगैर शिक्षा के आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन आज उन लोगों की मंशा पर जरूर प्रश्न उठता है जिन लोगों ने दलितों की 2000 की स्कॉलरशिप बंद कर दी, उन लोगों पर जरूर प्रश्न उठेगा जिन लोगों ने रोहित वेमुला जैसे दलित लोगों के लिए यूनिवर्सिटी।